हेलो एवरीवन, आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप आपके laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड करोगे तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो हम laptop में आ जाते हैं। laptop में अब आपको क्या करना है, देखो अब जैसे आप laptop में आ जाओगे ना तो laptop में आपको सबसे पहले तो आपका जो laptop है उसे इंटरनेट से कनेक्ट कर देना है। तो आप यहाँ पे वाईफाई भी कनेक्ट कर सकते हो, और अगर आपको नहीं पता कि आप कैसे आपके laptop को इंटरनेट से कनेक्ट करोगे तो आप इस आई बटन वाले Video को देख लेना बाद में। फिलहाल के लिए हम क्या करते हैं कि अभी इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं हमारे laptop को। और अब आप जैसे ही आपके laptop को इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हो तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी आपको सबसे पहले तो आपका जो laptop है ना उसमें गूगल क्रोम को ओपन कर देना है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं गूगल क्रोम को ओपन कर देता हूँ। अब जैसे ही गूगल क्रोम को ओपन कर दोगे तो देखो आज के इस Video में मैं आपको तीन ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिससे कि आप जो है आपके laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो देखो तीन तरीके कौन से हैं वो मैं आपको देता हूँ। सबसे पहले देखो बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि जो हमारा प्ले स्टोर है जो मोबाइल में चलता है उससे हम जो है laptop से भी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन देखो जो प्ले स्टोर है वो मोबाइल के लिए ही है, तो वो उसमें से आप जो है विंडोज़ के लिए ऐप डाउनलोड नहीं कर सकते। अब आ जाते हैं हमारे दूसरे तीन तरीके। जो दूसरे तीन तरीके हैं वो कौन से है, देखो सबसे पहला वाला जो तरीका है हमारा ऐप डाउनलोड करने का वो ये है कि आपको क्या करना है, सबसे पहले तो गूगल क्रोम को ओपन कर देना है जैसे कि अभी हमने किया है। अब आपको गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद क्या करना है, अभी आपको गूगल क्रोम में यहाँ पर सर्च कर देना है जो भी ऐप डाउनलोड करना होगा वो। तो सपोज देखो अगर हमें अपने laptop में यहाँ पर व्हाट्सएप को डाउनलोड करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जो है ना सर्च कर देंगे व्हाट्सएप, ये आप देख सकते हो। और जैसे आप व्हाट्सएप सर्च करोगे तो आप ऐसे सर्च कर सकते हो कि व्हाट्सएप डाउनलोड, तो ये आप देख सकते हो व्हाट्सएप डाउनलोड। अब ये जो विंडोज़ के लिए है, पीसी के लिए है, वो भी व्हाट्सएप हमें दिखा देगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ हमें यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो अभी हमारा जो व्हाट्सएप है ना वो डाउनलोड हो जाएगा। तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ हमारा दूसरा तरीका जिससे कि आप आपके laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी हमारा जो दूसरा तरीका है वो कौन सा है, देखो अभी अगर आपको आपके laptop से ऐप डाउनलोड करना है तो अभी जो दूसरा तरीका है वो भी रिलेटेड ही है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको गूगल क्रोम को ही ओपन करना है और आपको इस बार गूगल क्रोम में सर्च कर देना है। क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो अभी आपको यहाँ पर सर्च करना है क्रोम वेब स्टोर, तो यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं। तो अब जैसे ही आप सर्च करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अभी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा सबसे फर्स्ट वाली ऑप्शन आया क्रोम वेब स्टोर, आपको इसे ओपन कर देना है। जैसे ही आप क्रोम वेब स्टोर को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ देर ये लोड होगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारा जो क्रोम वेब स्टोर है वो ओपन हो चुका है। और जैसे ही हम हमारे मोबाइल में प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करते हैं वैसे ही आप जो है आपके laptop या फिर पीसी में इस क्रोम वेब स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जैसा हमारा प्ले स्टोर होता है वैसे ही सेम है। अब देखो यहाँ पर आपको सारे ऐप्स दिखाई देंगे और अगर आपको कोई पर्टिकुलर ऐप चाहिए होगा जैसे कि चलो व्हाट्सएप ही कर देता है, तो यहाँ पे हम सर्च कर देंगे व्हाट्सएप और जैसे आपको जो भी ऐप चाहिए होगा वो ऐप आपको यहाँ पर मिल जाएगा।
तो आप देख सकते हो व्हाट्सएप हमें दिखाई दे रहा है, व्हाट्सएप मैसेज और ये सब कुछ। तो यहाँ पर हम इस ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर कोई कोई भी ऐप अगर आप सर्च करोगे तो वो ऐप आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ हमारा तीसरा तरीका जिससे कि आप जो है आपके किसी भी laptop में किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो अब देखो अभी हमारा जो तीसरा तरीका है ना वो क्या है, उसके लिए आपको सबसे पहले तो इस Video को लाइक करना होगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना होगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ तीसरा तरीका। जो हमारा तीसरा तरीका है उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए हम इस सभी को कट कर देते हैं। अब जो हमारा तीसरा तरीका है वो आपके laptop में पहले से ही होता है, वो क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो उसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके laptop में सबसे लेफ्ट साइड में आ जाना है। सबसे लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर जो है स्टार्ट का बटन दिखाई दे रहा होगा, ये विंडोज वाला, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर को ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा microsoft Store. तो ये आप देख सकते हो microsoft Store लिखा हुआ है, और अगर आपको ये ना मिले तो आप साइड में भी देख सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस थे। तो अभी हमने इसे ओपन कर दिया है। अब जैसे आप microsoft Store को ओपन कर देते हो तो ये भी बिल्कुल सेम टू सेम हमारा जो प्ले स्टोर होता है ना फोन में वैसा ही होता है। और इससे भी आपको जो भी ऐप डाउनलोड करना हो ना वो कर सकते हो। जो गूगल क्रोम वेब स्टोर है ना उससे भी अच्छा है ये वाला microsoft Store, क्योंकि अपना पहले से ही माइक्रोसॉफ्ट का ही ऐप है, तो इसमें बहुत ही अच्छे से किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो आप। अब ये थोड़ी देर लोड होगा और उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये सेम टू सेम हमारा प्ले स्टोर जैसा ओपन हो चुका है, लेकिन इसमें बस जो आपके laptop और pc में जो ऐप्स होते हैं ना वही डाउनलोड हो गई। आप देख सकते हो जो पेड होते हैं वो भी दिखाई देंगे, जनरली फ्री होते हैं बहुत सारे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हम लेफ्ट साइड में ऐप का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे ऐप्स हमें दिखाई दे रहा है, बेस्ट ऑफ 2023 और ये सब कुछ 24 तो चालू हो चुका है खैर। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी अगर आपको कोई भी आपको डाउनलोड करना होगा तो ऊपर की तरफ सर्च वाला आइकॉन है, आपको इस पर क्लिक करना है और जो भी ऐप डाउनलोड करना है जैसे कि Instagram, Facebook, WhatsApp, Free Fire, जो भी कुछ डाउनलोड करना है बस आपको सर्च कर देना है। अब फिलहाल के लिए हमने फिर से व्हाट्सएप ही सर्च कर दिया है। देख सकते हो कि ये कुछ देर लोड होगा और यहाँ पर हमारा जो व्हाट्सएप का ऐप है ना वो आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट वाला ही ऐप है। और यहाँ पर स्नैपचैट, मैसेंजर, सारे के सारे ऐप जो है ना वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। अब सपोज अगर आपको व्हाट्सएप को डाउनलोड करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। फिलहाल के लिए मैंने जो व्हाट्सएप है उसे इंस्टॉल करके रखा है, लेकिन अगर आपको इसे इंस्टॉल करना है तो आपको यहाँ पर जो है इंस्टॉल वाला ऑप्शन दिखाई देगा। और अभी फिलहाल के लिए हमें ओपन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्योंकि हमने हमारा जो व्हाट्सएप है उसे पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.